हेलो डियर स्टूडेंट, अगर आप बारहवीं पास हो चुके हैं और दुर्ग विश्वविद्यालय से संबद्ध महाविद्यालय में प्रवेश लेने के इच्छुक हैं तो आपका इस सत्र के लिए प्रवेश हेतु ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो स्टार्ट कर दिए गए हैं। वीडियो स्क्रीन पर आप नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे, Hemchand yadav विश्वविद्यालय दुर्ग द्वारा जारी किया गया है। अगर आप इस विश्वविद्यालय से जुड़े हुए किसी भी महाविद्यालय में प्रवेश लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। आप सभी को जानकारी होगी कि इस वर्ष से नई शिक्षा नीति 2020 लागू हो रही है, जिसके तहत आपका जो ईयरली एग्ज़ाम होता था वो अब सभी कक्षाओं के लिए सेमेस्टर प्रक्रिया लागू हो रही है। तो अगर आप नव प्रवेशित हो रहे हैं तो आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए कि अब जो स्नातक और स्नातकोत्तर के जो परीक्षाएँ होंगी वो सेमेस्टर प्रक्रिया से होगी, जिसके लिए नई सिलेबस आगे जारी की जाएगी। फिलहाल हम जानते हैं आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं आपके एडमिशन से रिलेटेड, वो कुछ इस प्रकार से हैं जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। प्रवेश हेतु ऑनलाइन एप्लीकेशन जो स्टार्ट कर दी गई है वो तीन चरणों में होगी आपके दुर्ग विश्वविद्यालय द्वारा। प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण, इस प्रकार से आपके एडमिशन होगा। और कैसे कैसे क्या क्या करना है, साथ ही आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा एप्लीकेशन के लिए, उसकी सारी जानकारी बताई गई है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे जो भी नई नोटिफिकेशन आएगी आपके एडमिशन से रिलेटेड उसकी जानकारी आपको प्राप्त होते रहे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रथम चरण की जो एडमिशन डेट है वो अट्ठारह छः दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो रहे हैं, जिसकी तिथि होगी वो तीस जून दो हज़ार चौबीस तक होगी, यानी कि तीस तारीख तक आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो फिल करना होगा। उसके पश्चात जिन्होंने तीस तारीख तक अपना फॉर्म फिल कर लिया है उनकी मेरिट सूची जारी की जाएगी दो जुलाई 2024 को। ठीक है, यहाँ पर जो मेरिट सूची होगी वो जिस महाविद्यालय में आपने अप्लाई किया है उसके द्वारा भी जारी की जाती है और यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे भी कभी-कभी डाल दी जाती है। तो इस प्रकार से आप जो है वो मेरिट सूची देख सकते हैं। आपने कॉलेज जहाँ पे अप्लाई किया है, अगर आप देखना चाहते हैं अपना मेरिट सूची तो कॉलेज जाकर देख सकते हैं। साथ ही कॉलेज की जो वेबसाइट होती है वहाँ पर भी आपकी मेरिट सूची जारी कर दी जाती है। हमारे चैनल के माध्यम से भी मेरिट सूची डाली जाती है, तो चैनल के साथ बने रहें। साथ ही जिनका नाम आ जाएगा दो सात दो हज़ार चौबीस की डेट में, उनको महाविद्यालय में एडमिशन लेना होगा। तीन जुलाई 2024 से 8 जुलाई 2024 तक आपको अपने महाविद्यालय में प्रवेश लेना होगा। ठीक है, यहाँ पर फीस वगैरह और जो भी आपके सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो जमा करना होगा। ठीक है, आगे आपको डॉक्यूमेंट की डिटेल जो है वो बताई गई है। फिर इसके पश्चात जिनका एडमिशन में नाम नहीं आया है या जिन्होंने फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाया था उनके लिए सेकंड चरण की जो डेट है वो कुछ इस प्रकार से है। 9 जुलाई से 20 जुलाई तक आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल होगा। फिर जो मेरिट सूची है उनके लिए 22 जुलाई 2024 को आएगी और 23 जुलाई से 31 जुलाई तक आपको जो है महाविद्यालय में प्रवेश लेना होगा। और इसके पश्चात भी अगर कोई फॉर्म नहीं फिल कर पाए हैं या जिनका नाम नहीं आया तो तृतीय चरण की जो एडमिशन प्रक्रिया है वो 1 अगस्त से 9 अगस्त 2024 तक ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल होंगे। उसके पश्चात इनके लिए जो मेरिट सूची होगी वो 10 अगस्त 2024 को आएगी और एडमिशन इनको 12 अगस्त 2024 से 14 अगस्त 2024 तक लेने होंगे। ठीक है, जैसा कि हमने आपको बताया कि 2020 नई शिक्षा नीति के तहत सेमेस्टर पद्धति स्टार्ट हो रहे हैं, तो स्क्रीन पर आपको दिखाए गए जो कक्षाएं हैं उनके लिए ये सारी जो सेमेस्टर एग्ज़ाम है वो रहेंगे। ठीक है, एनुअल एग्ज़ाम केवल B Lib, PG diploma in psychological guidance एवं काउंसलिंग के लिए रहेगा। आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन किस प्रकार फिल करना है तो ऑनलाइन फिल होगा और इसके लिए आपको कोई फ़ीस पेड नहीं करनी है, यह निःशुल्क रहेगा। और साथ ही आपको ऑनलाइन फिल करने के लिए एक A B C I D लगेगा जिसे एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट कहते हैं। ठीक है, इस अगर आप ऑनलाइन किसी चॉइस सेंटर से फिल कर रहे हैं तो वो लोग आपको A B C I D बना करके दे देंगे। और साथ ही यहाँ पर आपको जो फॉर्म फिल होगा तो वो न्यू रजिस्ट्रेशन होगा, जिसके लिए आपको एक यूज़र आईडी पासवर्ड बनेगी। तो उस यूज़र आईडी पासवर्ड को आप अपने पास संभाल के रखेंगे, क्योंकि आगे जैसे ही आपकी एडमिशन प्रक्रिया होगी तो उस यूज़र आईडी पासवर्ड के माध्यम से आपके तीनों ईयर के जो एनुअल एग्ज़ाम होंगे या इनरोलमेंट फॉर्म फिल होगा और साथ ही और कई प्रकार की जो जानकारी होगी वो आपके यूज़र आईडी पासवर्ड की मदद से लॉगिन करके आप प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से ऑनलाइन है। और साथ ही आप अपने जो फॉर्म फिल कर रहे हैं उसमें एक साथ पांच कॉलेज चूज़ कर पाएंगे। पांच कॉलेज में से किसी न किसी में आपका नाम आएगा, फिर आपके ऊपर है कि आप जिसमें एडमिशन लेना चाहेंगे। डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो अगर आप फर्स्ट ईयर में अप्लाई कर रहे हैं यूजी कक्षा के तो आपको दसवीं बारहवीं की मार्कशीट लगेगी, साथ ही आधार कार्ड और mail ID, mobile number, photo और एक सिग्नेचर लगेगा। और साथ ही जो जनरल कैटेगरी के छात्र हैं उनको छोड़ करके बाकी को जाति और निवास लगेगा। जाति और निवास प्रमाण पत्र अगर अभी ऑनलाइन के समय आपके पास नहीं है तो उसको आप बनवा लें, क्योंकि जैसे ही आपका नाम आएगा तो कॉलेज में प्रवेश के लिए आपको जो जाति और निवास प्रमाण पत्र है वो आपको लगेंगे ही, यह अनिवार्य होगी। इसके बगैर आप अपना जो एडमिशन है वो नहीं ले पाएंगे। इसके अलावा आपको टीसी और सीसी भी लगेगा। अगर आपने गैप किया हुआ होगा तो आपको गैप सर्टिफिकेट भी यहाँ पे देने होंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से आपकी ये जानकारी रही। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो कमेंट के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। और साथ ही नए हैं, पहली बार आए हैं चैनल में, तो और इस तरह की दुर्ग विश्वविद्यालय की जानकारी के लिए आप हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे जो भी नई नोटिफिकेशन आती है आपके एडमिशन से रिलेटेड तो इसकी भी जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड की जाएगी।